Hello student, I am Rajesh Meena. यहाँ पर आज डिस्कस करने वाले हैं 10th class का चैप्टर है CARBON AND ITS COMPOUNDS है। इसका जो हेडिंग यहाँ पर है bonding in carbon and allotropy. एक शॉर्ट रिवीजन है 10th class का, जो साइंस का, साइंस का चैप्टर है, बोर्ड के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। जनरली इसको अपन ऑर्गेनिक CHEMISTRY में अपन देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले अपन देखेंगे कार्बन है, कार्बन होता क्या है। तो सबसे पहले यहाँ पर एक देखते हैं कि कार्बन है, कार्बन जनरली कार्बन का जो सिंबल होगा वो कैसा होगा, सी होगा। और कार्बन होता का होता क्या है, कार्बन जनरली नॉन मेटल होता है। कार्बन पाया कहाँ जाता है, तो अपन बोलेंगे यहाँ पर एक टेबल है अपनी, जिसको अपन पीरियोडिक टेबल बोलेंगे। तो पीरियोडिक टेबल के अकॉर्डिंग कार्बन कहाँ है, एक अपना 14 ग्रुप होता है, 14 ग्रुप में 14 ग्रुप होगा और 14 ग्रुप में ये कार्बन पाया जाता है। जो जनरली कौन से ब्लॉक में होता है बेटा, ये जनरली पी ब्लॉक में होता है। और इसको जन अपन क्या बोलते हैं, नॉन मेटल बोलेंगे। तो यहाँ पर जो कार्बन है तो ये इस तरीके से देखो, सबसे पहले सबसे टॉप पर जो देखा जाता है यहाँ पर कौन है, कार्बन है। तो कार्बन का अपन बोलेंगे यहाँ पर इस तरीके से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। कार्बन का यहाँ पर जो एटॉमिक नंबर होगा वो कितना होगा, 6 होगा। तो कार्बन का एटॉमिक नंबर जिसको रिप्रेजेंट करते हैं अपन जेड से यहाँ पर, और यहाँ पर एटॉमिक मास होगा या मास नंबर जिसको अपन बोलते हैं उसको रिप्रेजेंट करते हैं अपन ए से। और कार्बन का सिंबल क्या होता है, सी। तो सबसे पहले छोटा सा क्वेश्चन बोर्ड के अकॉर्डिंग आता है कि कार्बन होता क्या है, तो अपन आंसर जाएगा कार्बन नॉन मेटल होता है। और कहां पाया जाएगा, 14 ग्रुप में पाया जाएगा। कौन से ब्लॉक, ब्लॉक में आएगा, तो यहां पर बोलेंगे पी ब्लॉक में पाया जाता है। और यहां पर अपन बोलेंगे जो एटॉमिक नंबर है कार्बन का 6 होता है, एटॉमिक मास कितना होगा, 12 होगा। फिर यहां पर अपन देखेंगे कि इसमें number of proton, electron, neutron कैसे फाइंड करेंगे। तो देखो बेटा यहां पर देखो कोई चार्ज नहीं है तो न्यूट्रल एटम है, सिंगल है, अपन एटम बोलेंगे। तो यहां पर जितना एटॉमिक नंबर होगा उतने ही इसमें प्रोटॉन होंगे, उतने ही इसमें क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे। तो यहां पर अपन देखेंगे कि यहां पे प्रोटॉन मतलब एटॉमिक नंबर, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन का सिंबल पी होता है, इलेक्ट्रॉन का सिंबल क्या होता है, ई होता है। तो यहां पर अपन देखेंगे इनमें तीनों एटॉमिक नंबर, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन कितने पाए जाएंगे, यहां पर 6 होंगे। और यहां पर अपन बोलेंगे इसका जो एटॉमिक मास है, मास नंबर 12 होगा। तो एक साथ अपन देख पाएंगे कि यहां पर Z, एटॉमिक नंबर, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन यहां पर कितने होते हैं, 6 होंगे कार्बन में। और यहां पर एटॉमिक मास या ए बराबर अपन देखेंगे कितना होगा, 12 होगा। और यहां पर नंबर ऑफ न्यूट्रॉन अपन जनरली देखेंगे तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन अपन कैसे देखेंगे बेटा, यहां पर एटॉमिक मास में से एटॉमिक नंबर अपन क्या कर देंगे, लेस कर देंगे। तो यहां पर नंबर ऑफ न्यूट्रॉन का अगर देखेंगे तो 12 माइनस 6, तो यहां पर नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने आ जाएंगे, 6। तो अपन यहां देखेंगे कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन या अपन बोलेंगे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन क्या होते हैं, फंडामेंटल पार्टिकल होते हैं जिससे मिलकर के कोई भी एटम यहाँ पर बना होता है। तो इसको अपन फंडामेंटल पार्टिकल होंगे। फंडामेंटल पार्टिकल कितने होते हैं, तो आंसर में जाएगा थ्री। कौन कौन से, इलेक्ट्रॉन जिसका सिंबल ई होता है, एक प्रोटॉन और एक कौन सा होता है, न्यूट्रॉन। तो यहाँ पर अपन ने फाइंड किया था कि कार्बन का एटॉमिक नंबर क्या है, कार्बन है क्या, कार्बन का अपन बोलेंगे एटॉमिक मास क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हैं, नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने हैं और एटॉमिक मास क्या है, सारी चीजें अपन ने देखी थी। इसके बाद अपन एक छोटा सा यहाँ पर देखते हैं इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका कार्बन का जनरली कितना होता है, इस तरीके से देखेंगे अपन टू और फोर होगा। और भी अपन देखें थोड़ा सा डीपली कि किस तरीके से होगा, तो देखो इसको एक्सप्लेन करते हैं। वन एस टू, यहाँ पर टू एस टू और टू क्या, यहाँ पर क्या हो जाएगा टू पी टू, ये अपन देखेंगे। तो देखो यहाँ पर इसकी जो आउटर सेल है, आउटर सेल में अपन बोलेंगे, देखो ये सेल होती है बेटा, ये पहली है, ये दूसरी है, है ना। तो फर्स्ट सेल होगी, तो फर्स्ट सेल देखो सबसे सेंटर में क्या होगा, न्यूक्लियस होगा। न्यूक्लियस के जस्ट बाहर कौन सी सेल होती है, के, जो पहली सेल होती है, वो पहली सेल में देखो सेल है, सेल के अंदर क्या होती है बेटा, सब सेल होंगी और सब सेल के अंदर इलेक्ट्रॉन रहते हैं। तो थोड़ा सा अपन देखें, देखो एस में कितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन टू रहते हैं, पी में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने रहते हैं सिक्स, डी में कितने हो जाएंगे टेन और एफ में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे फोर्टीन। तो देखो यहां पर पहली सेल होगी, तो पहली सेल में एक सब सेल होगी जिसमें मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन यहां पर कितने हैं, टू हैं। इसके बाद यहां पर आपने देखा था सेकंड वाला है, तो सेकंड वाली सेल कौन सी होती है, देखो यहां पर अपन देखेंगे सेकंड, तो सेकंड वाली जो सेल होगी उसको नाम दिया है, ये बोहर क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग आता है, यहां पर इसको अपन बोलेंगे एल। तो पहली वाल में पहली जो सेल होगी उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन टू है और यहां पर सेकंड वाली में जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हैं, फोर हैं। तो आउटर सेल में जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं वही उसका वैलेंसी कहलाता है या आउटर सेल इलेक्ट्रॉन अपन बोलेंगे। तो आउटर सेल में जितने यहां पर इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ही वो वहां पर अपन बोलेंगे इलेक्ट्रॉन रिलीज या डोनेट करने की कैपेसिटी रखता है। लेकिन यहां पर जनरली ये आयनिक बॉन्ड फॉर्म नहीं करता। क्यों? क्योंकि यहां पर ये कोवेलेंट मतलब जो कंपाउंड बनाता है, जनरली कार्बन कोवेलेंट कंपाउंड बनाता है। कोवेलेंट कंपाउंड मींस होगा कि यहां पर ना तो इलेक्ट्रॉन गेन कर पाएगा ना ही इलेक्ट्रॉन दे पाएगा, तो है ना। तो यहां पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करता है। तो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करने को जैसे अपन बोलेंगे बेटा यहां पर कोई ए है, कोई नॉन मेटल और यहां पर बी है, तो यहां पर ये एक दूसरे से इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करेगा, ऐसे अपन बोलेंगे यहाँ पर ये, तो इसको अपन बोलते हैं शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब साझा करना, एक दूसरे का काम चलाना, उसको अपन क्या बोलते हैं, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से जो बॉन्ड बनता है उसको अपन जनरली कौन सा बॉन्ड बोलते हैं बेटा, कोवेलेंट बॉन्ड बोलेंगे। ओके, तो यहाँ पर ईच इलेक्ट्रॉन जितने, ईच एटम, ईच एटम जितने इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करेगा वो उतने ही वहाँ पर बॉन्ड फॉर्म करता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बोर्ड के अकॉर्डिंग क्या कार्बन है कौन सा बॉन्ड फॉर्म करेगा, तो आंसर में जाएगा कोवेलेंट बॉन्ड। इसके बाद अपन नेक्स्ट देखेंगे बेटा, यहाँ पे जो कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं थ्री टाइप के होंगे। देखो single covalent bond, double covalent bond and triple covalent bond. तो देखो यहाँ पर क्या होता है, देखो बेटा सबसे पहले यहाँ पर एग्जांपल दे रखे हैं H2 और C2H6, यहाँ पर CH3 bond CH3। तो C2H6 को जनरली अपन क्या बोलते हैं, एथेन बोलते हैं या ईथेन अपन बोल सकते हैं। ये यहाँ है ना दो कार्बन है इसलिए अपन ने एथ बोला, और single single bond, single bond है कार्बन कार्बन के बिटवीन, तो यहाँ पर लास्ट में एन लगाएँगे तो इथेन इसका नाम हो जाएगा। यहाँ पर अपन बोलेंगे देखो हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन के पास जनरली यहाँ पर देखो आउटर सेल में यहाँ टोटल इलेक्ट्रॉन कितने करने होते हैं, ऑक्टेट रूल फॉलो होता है, एट इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करने होंगे, बट हाइड्रोजन इसका एक्सेप्शन है, एट इलेक्ट्रॉन होते ही नहीं है, तो यहाँ पर ऑक्टेट रूल का अपन बोलेंगे एक्सेप्शन है, लेकिन यहाँ पर वन वन इलेक्ट्रॉन ये शेयर करता है तो दो इलेक्ट्रॉन इसमें मैक्सिमम होते हैं, क्योंकि एक बॉन्ड ऐसे ये बॉन्ड है, ये बॉन्ड, तो एक बॉन्ड में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो अपन बोलेंगे टू इलेक्ट्रॉन। ओके, तो यहाँ पर जो हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन का एग्जांपल अपन देखेंगे इस तरीके से, यहाँ पर ये शेयरिंग करके, इस तरीके से ये शेयरिंग करके यहाँ पर कौन सा बॉन्ड फॉर्म करता है ये, तो यहाँ पर ये क्या बन जाएगा बेटा, ये H2 बन जाएगा इस तरीके से यहाँ पर। ओके, ये वाला। नेक्स्ट अपन देखेंगे बेटा यहाँ पर डबल बॉन्ड है, तो डबल बॉन्ड का यहाँ पर देखो डबल बॉन्ड जो है वहाँ पर अपन देखेंगे कि ऑक्सीजन किस तरीके से यहाँ पर डबल बॉन्ड फॉर्म करता है। तो यहाँ पर जो ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन के यहाँ पर क्या होगा, जो आउटर सेल है, आउटर इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं ऑक्सीजन के, यहाँ पर कितने होंगे, जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपन देखेंगे बेटा इसका, ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपन देखते हैं, ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन में कितना होता है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, टू और सिक्स होगा। तो आउटर में कितने हैं, सिक्स हैं। तो यहाँ पर देखो इस तरीके से ये बॉन्ड फॉर्म करता है, इस तरीके से ये बॉन्ड फॉर्म करता है, तो सिक्स है, इसके लिए कितने की रिक्वायरमेंट होगी, सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो दो इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे तो ये मोर स्टेबल हो जाएगा, और ओ ये यहाँ पर ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड बन जाएगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में कितने बॉन्ड बनते हैं, तो यहाँ पर अपन बोलेंगे डबल बॉन्ड यहाँ पर ऑक्सीजन के बिटवीन पाया जाता है। तो यहाँ पर देखो इस तरीके से यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करी बेटा इसने, दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करी। दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करने पर मतलब ईच एटम ने दो इलेक्ट्रॉन की करी, तो यहाँ पर कौन सा बॉन्ड बन जाएगा, यहाँ पर अपन बोल सकते हैं यहाँ पर डबल बॉन्ड फॉर्म हो रहा है। तो इस तरीके से ये हमें याद रखना है। तो ऑक्सीजन के बिटवीन इस तरीके से देखो ये बॉन्ड है, देखो तो यहाँ पर देखो इस तरीके से बॉन्ड फॉर्म किया है इसने, और यहाँ पर देखो कितने इलेक्ट्रॉन बच गए हैं जिनको अपन जनरली नो बॉन्ड इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। और नेक्स्ट अपन बोलेंगे क्या बना लेगा, O2। तो यहाँ पर ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बिटवीन डबल बॉन्ड पाया जाता है जनरली। यहाँ पर ये भी कैसा है, कोवेलेंट बॉन्ड है। नेक्स्ट अपन देख रहे हैं बेटा यहाँ पर नेक्स्ट एग्जांपल अपन देखेंगे इसका ट्रिपल बॉन्ड का। तो triple covalent bond nitrogen nitrogen के बिटवीन पाया जाएगा। तो मैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहा हूं आप लोगों को किस तरीके से नाइट्रोजन ने यहाँ पर ये ट्रिपल बॉन्ड यहाँ बनाया। तो देखो नाइट्रोजन है तो नाइट्रोजन के अपन बोलेंगे आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, नाइट्रोजन के आउटर सेल में फाइव इलेक्ट्रॉन होते हैं। कैसे, देखो यहाँ पर जो अपन नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, सेवन होगा। और अपन यहाँ पर बोलेंगे इसका देखो यहाँ पर कितना हो जाएगा, इसमें टू हो जाएगा और अपन बोलेंगे फाइव। तो अपन बोलेंगे यहाँ पर नाइट्रोजन के आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, फाइव हैं। तो नाइट्रोजन बनाएंगे, दो नाइट्रोजन लेंगे, आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन बनाएंगे, यहाँ पर फाइव बनाएंगे। और फाइव बनाने पर यहाँ पर कितने की रिक्वायरमेंट होगी, ईच को थ्री की रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पर ये देखो यहाँ पर इस तरीके से ऐसे इसका रिप्रेजेंटेशन कैसे भी हो सकता है ये आउटर इलेक्ट्रॉन्स का। तो यहाँ पर देखो टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए बेटा, एट। तो एट इलेक्ट्रॉन होने पर यहाँ पर जो नाइट्रोजन है जनरली कितने बॉन्ड फॉर्म कर रहा है, मतलब ट्रिपल एक कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है जनरली, वो कैसा होगा, कोवेलेंट होगा इस तरीके से। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा बेटा, N2। तो यहाँ पर बॉन्ड का फॉर्मेशन तुम लोगों को एक्सप्लेन किया कि किस तरीके से कार्बन है कोवेलेंट बॉन्ड बनाएगा, कार्बन कोवेलेंट बॉन्ड तो बनाएगा, लेकिन यहाँ पर जो हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बिटवीन होगा सिंगल होगा, कार्बन कार्बन के बिटवीन डबल होगा, और अपन बोलेंगे नाइट्रोजन के बिटवीन कैसा कोवेलेंट बॉन्ड होगा, ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड यहाँ पर होगा। इसके बाद अपन नेक्स्ट देख रहे हैं बेटा यहाँ पर कि कोई भी कोवेलेंट बॉन्ड है, कौन कौन से मॉलिक्यूल हैं, किस तरीके से कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं वो देखा था। नेक्स्ट अपन देखेंगे ऐसे रिप्रेजेंटेशन है, ऐसे H2 molecule है, ये भी जनरली क्या बनाता है, कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। CH4 है, H2 है। तो देखो CH4 यहाँ पर अपन देख रहे हैं, तो CH4 है किस तरीके से कोवेलेंट बॉन्ड यहाँ पर फॉर्म कर रहा है। देखो बेटा है ना, किस तरीके से यहाँ पर कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म कर रहा है, देखो ये वाला। तो देखो CH4 है, शेयर इलेक्ट्रॉन कार्बन के आउटर सेल में कितना होता है, वन होता है, और अपन बोलेंगे मतलब कार्बन के आउटर सेल में फोर इलेक्ट्रॉन होता है और फोर की रिक्वायरमेंट है, और यहां पर अपन बोलेंगे तो इस तरीके से यहाँ पर इसका सी एच फोर का स्ट्रक्चर बन जाएगा इस तरीके से। ये तो ये कौन सा एक मॉलिक्यूल है अपने पास ये, तो इसको अपन क्या बोलते हैं बेटा, मीथेन बोलते हैं। एक कार्बन है मैथ प्लस एन, मैथेन अपन बोलेंगे, और इस तरीके से कोवेलेंट बॉन्ड यहाँ पर फॉर्म कर रहा है। इसके बाद नेक्स्ट अपन देख रहे हैं एच टू ओ है, तो इस तरीके से ऑक्सीजन के आउटर सेल में कितने होंगे, यहाँ पे सिक्स होंगे, दो इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है, तो एक हाइड्रोजन इधर से एक हाइड्रोजन इधर से, मतलब दोनों साइड से सिंगल सिंगल बॉन्ड बनाएगा। तो यहाँ पर इस तरीके से एच टू मॉलिक्यूल, और ऐसे ही यहाँ पर ये ऑक्सीजन का अपन देख चुके हैं, यहाँ पर ये क्लोरीन है, तो क्लोरीन के आउटर सेल में जनरली कौन से कितने होते हैं, सेवन होंगे, और अपन बोलेंगे कितने इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट होगी, तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट होती है अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए, है ना बेटा। तो यहाँ पर देखो कार्बन कार्बन के बिटवीन भी कौन सा बॉन्ड पाया जाएगा, यहाँ पर कोवेलेंट बॉन्ड होगा, और यहाँ पर बेटा इसके आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, सेवन होते हैं। एक तो बॉन्ड में पार्टिसिपेट कर लिया एक इलेक्ट्रॉन ने, और यहाँ पर तो इस तरीके से यहाँ पर कौन सा बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा बेटा, सी एल टू, है ना। तो ये अपन को ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट अपन देख रहे हैं इसके कौन कौन से कैरेक्टर हैं। तो देखो बेटा कोवेलेंट जो बॉन्ड है, कोवेलेंट अपन बोलेंगे कंपाउंड जो बनाता है, जिसमें कोवेलेंट बॉन्ड होगा वो कोवेलेंट कंपाउंड कहलाएगा। तो इसके कैरेक्टर अपन देखेंगे, इसका जो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट जनरली क्या होता है, बहुत लो होता है। इसके एटम या मॉलिक्यूल बहुत ज्यादा पास पास नहीं होते, दूर दूर होते हैं। इसके बाद अपन देख रहे हैं बेटा इसका जो फिजिकल, ये जो इसकी जो फिजिकल स्टेट है, इसके जो मॉलिक्यूल हैं किस वाली फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, तो यहाँ पर अपन देखेंगे बेटा सॉलिड भी होंगे, लिक्विड होंगे और क्या होंगे, गैस भी होते हैं। इसके बाद अपन बोलते हैं जिसके जो कंपाउंड हैं दो फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं बेटा, एक तो क्रिस्टलाइन नेचर होगा और एक क्या होगा, नॉन क्रिस्टलाइन। मतलब एक तो इसमें जो स्ट्रक्चर बनाते हैं ये कोवेलेंट कंपाउंड वाले, जो कार्बन के जो कंपाउंड होते हैं कोवेलेंट जो स्ट्रक्चर बनाते हैं क्रिस्टलाइन होगा, दूसरा क्या होगा, नॉन क्रिस्टलाइन होगा। इसके बाद अपन देखते हैं बेटा कोवेलेंट जो बॉन्ड है उसके कोवेलेंट कंपाउंड के जो कैरेक्टर में नेक्स्ट अपन देखेंगे बैड कंडक्टर। हीट और इलेक्ट्रिसिटी का क्या होता है बेटा, बैड कंडक्टर होता है, मतलब कंडक्टिविटी फ्लो नहीं होती है। क्यों? क्योंकि इसके पास इसमें जो एटम होंगे उसमें हम अपन बोलेंगे ना तो ये आयन बनाता है और आयन भी नहीं बनाता है, और अपन बोलेंगे यहाँ पर क्या नहीं होगा, फ्री इलेक्ट्रॉन भी नहीं होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, आयन नहीं होते हैं, तो अपन बोलेंगे कैसा कंडक्टर होगा, बैड कंडक्टर, मतलब हीट और इलेक्ट्रिसिटी को ये फ्लो नहीं करेगा। इसके बाद नेक्स्ट अपन देखते हैं नॉन पोलर सॉल्वेंट में जनरली सॉल्यूबल होता है। नॉन पोलर सॉल्वेंट कौन से होते हैं बेटा, जिनमें आयन नहीं होते, कोवेलेंट कंपाउंड होता है, वो जो सॉल्वेंट होंगे नॉन पोलर होंगे, जैसे लाइक अपन बोल सकते हैं बेंजीन। बेंजीन का अपन बोलेंगे फॉर्मूला, यहाँ पर अगर अपन देखें तो क्या होगा बेटा, ये बेंजीन का फॉर्मूला होगा सी सिक्स एच सिक्स, इस तरीके की स्ट्रक्चर होती है। जनरली इसको अपन एरोमेटिक कंपाउंड भी बोलते हैं। इसको सी सी एल फोर, इसका नाम होगा कार्बन टेट्रा क्लोराइड। तो ये कौन से हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ऑर्गेनिक कंपाउंड अपन बोलेंगे नॉन पोलर सॉल्वेंट में सॉल्यूबल होता है, या, या अपन बोलेंगे नॉन पोलर सॉल्वेंट होते हैं जनरली ऑर्गेनिक कंपाउंड में ही सॉल्यूबल होते हैं। नेक्स्ट अपन देखेंगे इसमें, देखो यहाँ पर एलोट्रोप ऑफ कार्बन, इसका अपन बोलेंगे नेक्स्ट फीचर है एलोट्रोप ऑफ कार्बन। तो एलोट्रोप में अपन बोलेंगे बेटा दो टाइप का एलोट्रोप होंगे। एलोट्रोप क्या होते हैं, एक ही अपन बोलेंगे यहाँ पर एक ही एलिमेंट से बने होते हैं, लेकिन उनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टी है, जैसे अपन बोलेंगे यहाँ पे मेल्टिंग पॉइंट है, बॉइलिंग पॉइंट है, टेम्परेचर है, जनरली कैसा होता है, डिफरेंट होता है, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, एलोट्रोप। तो कार्बन के एलोट्रोप जनरली जो एक कैटेगरी में पाए जाते हैं, बोर्ड के अकॉर्डिंग क्वेश्चन आता है, थ्री होते हैं। कौन कौन से होते हैं ब्रॉड कैटेगरी के अकॉर्डिंग देखें तो अपन लोग, एक तो डायमंड होगा, ग्रेफाइट होगा, फुलरीन होगा। तो देखो क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि अपन बोलेंगे यहाँ पे क्रिस्टलाइन फॉर्म में कौन कौन से कार्बन के एलोट्रोप पाए जाते हैं। तो यहाँ पर अपन देखेंगे बेटा डायमंड है, ग्रेफाइट है और फुलरीन हो जाएगा, है ना। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले और एक क्या हो जाएगा, एमोर्फस, लैंप ब्लैक है, कोक है, चारकोल है, ये जनरली कैसे होते हैं, एमोर्फस होते हैं, है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एक्सप्लेन करना चाहूंगा डायमंड को, मतलब बहुत बढ़िया क्वेश्चन बनता है। देखो डायमंड का यहाँ पर एक बार स्ट्रक्चर देखें कि डायमंड का स्ट्रक्चर जनरली होता कैसा है। तो जो डायमंड होता है, डायमंड में सबसे पहले एक बढ़िया क्वेश्चन आता है कि एक हार्डेस्ट सबस्टेंस होता है, सबसे मतलब अपन बोलेंगे बहुत ज्यादा हार्ड होता है। कोवेलेंट जो होते हैं कंपाउंड कैसे होते हैं, सॉफ्ट होंगे, लेकिन यहाँ पर इसको अपन बोल सकते हैं कैसा होगा बेटा, यहाँ पर हार्डेस्ट सबस्टेंस बनाएगा, मतलब बहुत ज्यादा यहाँ पर क्या होता है, ये हार्ड होता है। तो अपन बोलेंगे एक एक्सेप्शन भी है और यहाँ से अच्छा क्वेश्चन भी बनता है कि डायमंड जनरली कैसा होता है, यहाँ पर अपन बोल सकते हैं कैसा होगा, हार्ड होगा। तो इसके बाद अपन देखो यहाँ पर डायमंड का स्ट्रक्चर किस तरीके से डायमंड अपन बोलेंगे बनता है। तो देखो बेटा एक कार्बन है ये, और कार्बन जनरली यहाँ पर डायमंड में कौन सी फॉर्म में रहता है, इस वाली को, इस वाले नीचे कार्बन कितने बॉन्ड बना रहा है यहाँ पे बेटा, देखो कार्बन कितने बॉन्ड बना रहा है यहाँ पे, चार बॉन्ड बना रहा है। तो चार बॉन्ड बनाने को अपन क्या बोलते हैं, टेट्राहेड्रल। क्या बोलेंगे, टेट्राहेड्रल, है ना, टेट्राहेड्रल मतलब चतुष्फलकीय, चार अपन बोलेंगे यहाँ पर बॉन्ड बना रहा है, चार बॉन्ड बनाएगा तो टेट्राहेड्रल बोलेंगे। और तो अपन बोलेंगे यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन रहता है डायमंड का स्ट्रक्चर कैसा होगा जनरली, तो अपन बोलेंगे टेट्राहेड्रल। इसमें बेटा अगर हाइब्रिडाइजेशन भी अपन देखें तो हाइब्रिडाइजेशन कौन सा होता है इसका, sp3। इसमें जो हाइब्रिडाइजेशन होगा अपन बोलेंगे वो सिग्मा बॉन्ड, अगर ई एक कार्बन का अपन सिग्मा बॉन्ड देखें बेटा तो सिग्मा बॉन्ड कितने होते हैं इसमें, फोर। सिंगल बॉन्ड जो होगा जनरली सिग्मा बॉन्ड होता है जो एक्सियल ओवरलैपिंग से बनता है, पहले बनता है, है ना, ये अपन को ध्यान रखना है। इसके बाद अपन यहां पर देखेंगे डायमंड में देखो बेटा यहां पर टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर है और यहां पर इस तरीके से ये बहुत ज्यादा एक नेटवर्क कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाता है इस तरीके से, ये हार्ड एंड रिजिड एक और अपन बोलेंगे कौन सा, थ्री डी, अपन थ्री डी में रहता है और बहुत ज्यादा हार्ड होता है, अपन बोलेंगे इसको, इसका जो मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट भी बहुत ज्यादा हार्ड होगा कोवेलेंट होते हुए भी, तो बहुत ज्यादा एक्सेप्शन है और अच्छा क्वेश्चन बनता है। तो इसके बाद अपन बोलेंगे एवरी कार्बन एटम, अपन बोलेंगे चार कार्बन एटम से यहाँ पे कोवेलेंट बॉन्ड से बॉन्डेड होगा। इसके बाद अपन बोलेंगे यहाँ देखो इसकी जो प्रॉपर्टी जनरली होती है डायमंड की, ट्रांसपेरेंट होता है, कलरलेस होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नॉर्मली अपन देखें याद रखना है जनरली 2.45 होगा, स्पेसिफिक ग्रेविटी जिसकी होगी 3.51 होगा। इसके बाद अपन देखेंगे, देखो बेटा इसका जो बढ़िया क्वेश्चन बनता है ये वाला, देखो बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है ना, तो यहां पर जो इलेक्ट्रिसिटी का कैसा होगा जनरली, ये भी यहां पर bad conductor of heat and electricity, ऐसे अपन बोल सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी एंड हीट ये आ जाएगा यहां पर, मतलब बैड कंडक्टर होगा यहां पर। क्यों? क्योंकि यहां पर जनरली अपन बोल सकते हैं बेटा यहां इसमें क्या होगा, हीट और इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं होगा, क्योंकि बेटा एक कार्बन का अपन बोलेंगे कितने बॉन्ड से बॉन्डेड रहता है, चार कार्बन से, और यहां पर इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करवाने के लिए या इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करने के लिए कोई भी यहाँ पर इलेक्ट्रॉन आयन प्रेजेंट नहीं है। जनरली अपन इलेक्ट्रॉन बोलें तो फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो अपन बोलेंगे जो डायमंड होता है कैसा होगा, bad conductor of heat and electricity अपन बोलेंगे। इसके बाद अपन बोलेंगे देखो डायमंड के जो यूजेज हैं, डायमंड कहां कहां पर यूज होता है। देखो बेटा ज्वेलरी में अपन यूज कर सकते हैं। एक बढ़िया क्वेश्चन बनता है ग्लास कटिंग में अपन बोलेंगे किसका यूज होता है, तो यहाँ आंसर जाएगा डायमंड है। इसके बाद है यहाँ पर इसके वायर भी बनाए जाते हैं, है ना। इसके बाद अपन बोलेंगे इसका ये थर्मामीटर वगैरह में हाइपरकेशन में यूज होता है और ये इस सारी चीजें। इसके बाद और प्रॉपर्टी है जो अपन लोग देख सकते हैं, लेकिन नेक्स्ट अपन देखेंगे इसमें ग्रेफाइट है। तो ग्रेफाइट का अपन देखेंगे, देखो बेटा ग्रेफाइट भी जनरली यहां से क्वेश्चन आता है कि ग्रेफाइट जो होगा कैसा होगा, एज ए लुब्रिकेंट अपन यूज करते हैं, है ना, अपन बोलेंगे पेंसिल में भी पाया जाता है। ग्रेफाइट का जो स्ट्रक्चर होगा, देखो बेटा एक लेयर स्ट्रक्चर होता है जनरली, कैसा होगा, हेक्सागोनल जिसको अपन बोलते हैं, कैसा स्ट्रक्चर होता है इसका, हेक्सागोनल। तो बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन है, आते रहते हैं ये क्वेश्चन के। जो ग्रेफाइट होगा जनरली कैसा होगा, हेक्सागोनल होगा, और हेक्सागोनल होने की वजह से, और यहाँ पर अपन बोलेंगे क्या करता है, स्लिपिंग करता है, और इसके बीच में कौन सा अपन बोलेंगे फोर्स पाया जाता है यहाँ पर, तो इनके बीच में वान डर वाल फोर्स पाया जाता है। इस तरीके से ये स्ट्रक्चर होता है इसका।
ये वाला इस तरीके से ऐसे स्ट्रक्चर होगा, किसका होगा, ये अपन बोलेंगे ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर होगा यहाँ पर ऐसे। तो ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर है, हेक्सागोनल होगा, और हेक्सागोनल होने की वजह से इस तरीके से ये बोल सकते हैं। और देखो यहाँ तो ये वाला जो है यहाँ पर एक फ्री इलेक्ट्रॉन होगा, और ये देखो यहाँ पर sp2 carbon से बॉन्डेड रहता है। जो हेक्सागोनल में जो कार्बन रहेगा जनरली कौन से कार्बन से बॉन्डेड रहेगा, यहाँ पर थ्री बॉन्ड बनाएगा, थ्री बॉन्ड बनाएगा तो यहाँ पर अपन बोलेंगे हेक्सागोनल स्ट्रक्चर तो है यहाँ पर, लेकिन अपन बोलेंगे इसमें जो हाइब्रिडाइजेशन होगा जनरली कौन सा होगा, यहाँ पर sp2 होगा। और यहाँ पर जिसकी जो ये अपन देख सकते हैं कि इसकी जो स्ट्रक्चर अपन बोल सकते हैं हेक्सागोनल है, sp2 bonded है। यहाँ पर क्या होता है, ये अपन बोलते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन होगा। ये क्या होगा, फ्री इलेक्ट्रॉन होगा। फ्री इलेक्ट्रॉन होने की वजह से ये हीट और इलेक्ट्रिसिटी का कैसा होगा, गुड कंडक्टर यहाँ पर होगा। इसके बाद अपन बोलते हैं यहाँ पर इसके बीच में कौन सा फोर्स पाया जाएगा, तो यहाँ पर अपन बोलेंगे वांडरवाल फोर्स पाया जाएगा। ओके, तो इसके बाद इसका जो स्ट्रक्चर है एक बार अच्छे से मैं एक्सप्लेन कर दूं ये वाला कि किस तरीके से स्ट्रक्चर अपन बना सकते हैं इसका। देखो यहाँ पर क्या होगा, एक प्लेट लाइक इस, इस तरीके से ये है, तो इस तरीके से इसका ऐसे ऐसे अपन बनाते हैं ये वाला, है ना। तो ये अपन को थोड़ा सा ध्यान रखना है। इस तरीके से बहुत सारी प्लेट हैं और एक दूसरे में इन प्लेटों के बीच में इस तरीके से यहाँ भी प्लेट होंगी नीचे, और इन प्लेटों के बीच में कौन सा ये जो फोर्स होगा इसको जनरली अपन बोलते हैं वांडरवाल फोर्स होगा, जो बहुत ज्यादा वीक होता है इसके है ना। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन है जनरली कहाँ से आते हैं, ग्रेफाइट से। एज ए लुब्रिकेंट के फॉर्म में अपन बोलेंगे यूज होता है, है ना, फ्रैक्शन को कम करने के लिए ग्रीस वगैरह के फॉर्म में यूज करते हैं, है ना। इसके बाद अपन बोलेंगे न्यूक्लियर रिएक्टर के फॉर्म में भी इसको अपन यूज करते हैं, है ना। इसके बाद अपन बोलेंगे you steel वगैरह में भी अपन यूज करते हैं इसको, है ना। इसकी प्रॉपर्टी है, ग्रे कलर का होगा, स्पेसिफिक ग्रेविटी है, ये सारी चीजें अपन देख सकते हैं। देखो ये सॉफ्ट होता है जनरली, कैसा होगा, सॉफ्ट होगा। और अपन बोलेंगे एक बढ़िया क्वेश्चन आता है जो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग कैसा होता है इसका, हाई होता है, ये अपन को ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट अपन देख रहे हैं इसका जो नेक्स्ट एलोट्रॉप है फुलरीन है। तो फुलरीन अपन बोलते हैं सी सिक्सटी के फॉर्म में पाया जाएगा, सी सिक्सटी भी होता है और जनरली सी सेवेंटी भी होता है, मोस्टली सी सिक्सटी के फॉर्म में पाया जाता है। इसके बीच में अपन बोलेंगे सिग्मा बॉन्ड होते हैं और अपन बोलेंगे बकमिनिस्टर फुलरीन भी बोलते हैं। इसकी जो स्ट्रक्चर होती है जनरली फुलरीन की फुटबॉल लाइक होती है, फुटबॉल जैसी यहाँ पर होती है। ओके, इसको अपन बकी बॉल भी बोलते हैं। इसका जनरली जो फुलरीन का यूज है कहाँ कहाँ पे किया जाता है, फुलरीन का यूज अपन बोल सकते हैं इंसुलेटर में किया जाता है, सेमीकंडक्टर में किया जाता है, सुपर कंडक्टर में भी इसका यूज किया जाता है, है ना। और अपन बोलेंगे फोटोकेमिकल रिफाइनिंग में भी इसका यूज किया जाता है, तो ये अपन को याद रखने हैं। इसके बाद तो इस तरीके से अपना जो टेंथ क्लास का चैप्टर है उसका ये शॉर्ट रिवीजन का एक पहला स्लाइड था। नेक्स्ट स्लाइड अपन देख रहे हैं।
ये वाला कार्बन और कंपाउंड है, तो ये बहुत सारी रिएक्शंस इसमें होती हैं जनरली, जो अपन को देखना है। इलेवेंथ क्लास में अपन लोग यहाँ पे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में अपन इसको देखेंगे। देखो यहाँ पर सबसे पहले अपन देखेंगे यहाँ पर ये वाला, देखो बर्निंग ऑफ हाइड्रोकार्बन। देखो इसमें अपन देख रहे हैं एक नाम दिया है इसमें अनसेचू अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। तो देखो अनसेचुरेटेड क्या होता है, तो अपन बोलेंगे यहाँ पर देखो ये कार्बन है बेटा, तो यहाँ पर देखो कार्बन कार्बन के बिटवीन कौन सा बॉन्ड दिख रहा है, डबल बॉन्ड दिख रहा है। यहाँ यहाँ पर कार्बन कार्बन के बिटवीन कौन सा बॉन्ड दिख रहा है, कौन सा है, देखो तो यहाँ पर कार्बन कार्बन के बिटवीन कौन सा है, ये डबल बॉन्ड है कार्बन कार्बन के बिटवीन, इसमें कौन सा बॉन्ड है बेटा, ट्रिपल बॉन्ड है। तो कार्बन कार्बन के बिटवीन डबल और ट्रिपल बॉन्ड होगा तो अपन उसको, या अपन बोल सकते हैं मल्टीपल बॉन्ड पाया जा रहा है, तो उसको अपन क्या बोल रहे हैं बेटा, अनसेचुरेटेड। क्या बोलेंगे इसको, अनसेचुरेटेड। तो ये वाले जो कंपाउंड होते हैं कौन से होते हैं, अनसेचुरेटेड कंपाउंड होते हैं। कार्बन कार्बन के बिटवीन डबल या ट्रिपल बॉन्ड होगा उसको अपन अनसेचुरेटेड बोलेंगे, और कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होगा तो उसको अपन क्या बोलेंगे, सेचुरेटेड बोलेंगे। ये अपन को ध्यान रखना है। यहां पर एक सिली मिस्टेक करते हैं बच्चे कि देखो ऐसे ये है, ये है, अपन बोलेंगे ऐसे इस तरीके से कोई ये कंपाउंड है, तो देखो ये, ये सेचुरेटेड होगा अनसेचुरेटेड होगा, तो जनरली अपन बोलेंगे ये सेचुरेटेड होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर कार्बन और ऑक्सीजन के बिटवीन है, और अपन को यहां पर बॉन्ड किसके बिटवीन देखना है बेटा, अनसेचुरेटेड में कार्बन और कार्बन के बिटवीन अपन को बॉन्ड देखना है। ओके, जैसे अपन बोलेंगे यहां पर इस तरीके से ये है सेचुरेटेड अनसेचुरेटेड, तो अपन बोलेंगे इसको जनरली मल्टीपल बॉन्ड तो है, लेकिन कार्बन हाइड्रोजन के बिटवीन है, ना कि कार्बन कार्बन, तो ये भी कैसा हो जाएगा, सेचुरेटेड। तो अपन को ये ध्यान रखना है। इसके बाद यहां पर जो कंपाउंड बनाता है, देखो कार्बन कंपाउंड है तो अपन बोलेंगे chemical reaction of carbon compound. Carbon compound की कौन कौन सी केमिकल रिएक्शन यहां पर होती हैं, सबसे पहले अपन बोलेंगे ऑक्सीडेशन होगा, गेन ऑफ ऑक्सीजन है ना, को क्या बोलते हैं अपन लोग यहाँ पे, या लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपन जनरली ऑक्सीडेशन बोलेंगे। सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में क्या होगा, यहाँ पर सब्स्टिट्यू सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा। इसके बाद अपन बोलेंगे नेक्स्ट अपन बोलेंगे एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। तो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन का यहाँ पर एक अच्छा एग्जांपल है, इसको अपन यूज करते हैं। देखो यहाँ पर क्या होगा, इस तरीके से यहाँ पर देखो बेटा, इस वाली रिएक्शन को अपन समझेंगे, एडिशन रिएक्शन वाली, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। देखो यहाँ पर क्या होगा, एक अपन बोलेंगे कैटलिस्ट भी यूज होता है। कैटलिस्ट क्या होता है, रेट ऑफ रिएक्शन की स्पीड को जनरली इंक्रीज या डिक्रीज करता है, उसको अपन बोलेंगे कैटलिस्ट। तो देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये है, देखो बेटा यहाँ पर ये है और प्लस एच टू है। तो देखो बेटा यहाँ पर क्या होगा, इस तरीके से रिएक्शन हो रही है Ni की प्रेजेंस में, निकल कैटलिस्ट है, यहाँ पर ये बॉन्ड ब्रेक होंगे। देखो बेटा ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो यहाँ पर देखो ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो बॉन्ड ब्रेक कैसे होगा? बॉन्ड ब्रेक होगा, देखो ये बॉन्ड यहाँ से ब्रेक हो गया। अब बॉन्ड ब्रेक हो गया तो यहाँ पर देखो एक कार्बन है, कितने बॉन्ड बनाता है जनरली? चार बॉन्ड बनाएगा। तो चार बॉन्ड बनाने पर देखो एक वैलेंसी यहाँ पर फ्री हो गई, एक वैलेंसी यहाँ पर फ्री हो गई। तो यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर ये देखो कितने जगह खाली हो गई, दो जगह खाली हो गई, और यहाँ पर ये हाइड्रोजन कितने हैं इस तरीके से, तो ये दो हाइड्रोजन है यहाँ पर ऐड हो जाएँगी। तो यहाँ पर जनरली ये वाला कंपाउंड यहाँ पे फॉर्म होगा। तो डबल बॉन्ड यहाँ से ब्रेक हुआ, डबल बॉन्ड ब्रेक होने पर एडिशन, देखो एडिशन रिएक्शन क्यों बोला, किसका एडिशन हुआ बेटा? H2 का, H2 का, H2 का रिएक्शन, H2 का एडिशन होने की वजह से इसको जनरली अपन बोलेंगे एडिशन रिएक्शन बोलते हैं। और अपन बोलेंगे यहाँ पर कैटलिस्ट का वर्क करता है कौन? निकल। तो ये अपन बोलेंगे किसका एग्जांपल है यहाँ, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन या एडिशन रिएक्शन का एग्जांपल है, जिसमें अपन बोलेंगे हाइड्रोजन को ऐड कर रहे हैं। कंबंशन रिएक्शन है, इसमें क्या हो रहा है देखो बेटा, सी एच फोर है, ओ टू ऑक्सीजन की प्रेजेंस में यहाँ पर बर्न कर रहे हैं हीट दे करके, तो यहाँ पर क्या बनता है बेटा, सी ओ टू बनेगा और एच टू और हीट यहाँ पर बनेगी। इसके बाद नेक्स्ट अपन देख रहे हैं यहाँ पर देखो जिसको क्या बोलते हैं, एल्कोहल। एल्कोहल का यहाँ पर देखो बेटा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, OH है तो इसको अपन बोलेंगे एल्कोहल, है ना। तो ये इथेनॉल है तो अपन बोलेंगे देखो बेटा, अगर यहाँ पर ऐसे एक कार्बन है, एक कार्बन होगा उसके पीछे OH लग, मतलब OH जहां पर होगा तो उसको बोलते हैं मीथेनॉल, है ना। अगर अपन बोलेंगे दो कार्बन है, OH है, इसको अपन बोलेंगे इथेनॉल। ओके बेटा, यहां पर अपन देख रहे हैं, देखो यहां पर अपन फिजिकल प्रॉपर्टी अपन देखेंगे इसकी इथेनॉल की, तो इथेनॉल का जनरल फॉर्मूला अपन जो देख रहे हैं वो क्या होगा, C two H five O H, जो जिसमें क्या प्रेजेंट होता है ऑल, ऑल लास्ट में लगाते हैं कब, जब वहां पर OH होगा। तो इसकी अपन फिजिकल प्रॉपर्टी देख रहे हैं, ये कैसा होगा, C two H five O H है, जिसको अपन इथेनॉल बोला। एक नॉन कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी का कैसा होगा, नॉन कंडक्टर होगा, कलरलेस होगा, लिक्विड होगा जनरली। और इसका बॉइलिंग पॉइंट कितना होगा, 351 है ना के। इसके बाद मिसिबल होगा, मिसिबल विथ वाटर, वाटर में क्या हो जाएगा, मिसिबल हो जाएगा। और अपन बोलेंगे यहाँ पे न्यूट्रल टू लिटमस, क्यों, क्योंकि यहाँ पर जनरली अपन बोल सकते हैं लिटमस जो होगा, जिससे अपन बोलेंगे एसिड और बेस में इसका कलर चेंज होता है, तो ये न्यूट्रल है, है ना, उसके लिए अपन बोलेंगे कोई भी इफेक्ट यहाँ पर नहीं आएगा इसकी वजह से, देखो है ना। इसके बाद अपन देखेंगे इसके जो टाइप हैं, term related to alcohol, powered alcohol है जैसे अपन बोलेंगे इथेनॉल है, डीनेचर्ड अल्कोहल है जैसे अपन बोलेंगे मीथेनॉल है, रेक्टिफाइड स्पिरिट है, एब्सोल्यूट अल्कोहल है ना। तो ये थोड़े थोड़े इसके टर्म हैं कि कितने परसेंट होगा, कहीं 90% होगा, कहीं 85 होगा, कहीं वाटर ऐड होगा, तो डिफरेंट डिफरेंट टर्म के अकॉर्डिंग यहाँ पर इसको डिवाइड किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट इसकी जो केमिकल प्रॉपर्टी है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा। तो यहाँ पर रिएक्शन विथ H two S O four, तो देखो बेटा यहाँ पर क्या होगा, ये है तो यहाँ पर ये इथेनॉल है, concentrate H two S O four की प्रेजेंस में यहाँ से करेगा तो यहाँ से बेटा क्या करेगा, वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से निकल जाएगा। तो वाटर मॉलिक्यूल किस तरीके से निकलेगा ये अपन देखते हैं थोड़ा सा कि वाटर मॉलिक्यूल को यहाँ से किस तरीके से रिलीज करेगा। तो देखो यहाँ पर क्या होगा, ऐसे ये है, ये सी एच टू, ये एच और ओ एच। तो यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या है, concentrate H two S O four, concentrate H two S O four की प्रेजेंस में क्या होगा, देखो यहां से इस तरीके से, इस तरीके से ये निकलेगा और ये तो यहां पर जनरली देखो एक मिनट रुको, यहां पर थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं, एक सेकंड रुकिएगा, ये वाला है ना। तो देखो एक बार और बनाते हैं इसको, है ना। तो देखो ऐसे इस तरीके से निकलेगा। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा बेटा, C H two double bond C H two, तो अपन बोलेंगे ethanol concentrate H two S O four की प्रेजेंस में जब रिएक्ट करेगा या रिएक्शन होगी तो यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर इसको बोलते हैं एथीन। कार्बन कार्बन के बिटवीन डबल बॉन्ड का आना, और अपन बोलेंगे कार्बन दो हैं तो दो एथ प्लस ईन, एथीन बोलेंगे प्लस वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से रिमूव हो जाएगा। कंबंशन रिएक्शन में क्या होगा, ये एथिल अल्कोहल है, C H three C H two O H है, है ना, थ्री ओ टू मतलब ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा, हीट करेंगे तो यहाँ पर क्या बनेगा बेटा, सी ओ टू बनेगा, वाटर बनेगा और क्या बनेगा, हीट बनेगा। इसके बाद अपन बोलेंगे यहाँ पर ऑक्सीडेशन कर रहे हैं, ऑक्सीडेशन करेंगे तो यहाँ पर क्या एथिल अल्कोहल है, एथिल अल्कोहल का जब ऑक्सीडेशन करेंगे अपन लोग तो क्या बनेगा, यहाँ पर एल्डिहाइड बनेगा। एल्डिहाइड मतलब क्या होगा बेटा, उतने ही कार्बन का। देखो बेटा यहाँ पर दो कार्बन है और अपन बोलेंगे यहाँ पर OH ग्रुप है जिसको अपन अल्कोहल बोला, और अपन CHO होता है उसको अपन कौन सा ग्रुप बोलते हैं, एल्डिहाइड। तो अपन बोलेंगे अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं, यहाँ पर ऑक्सीडेशन करेंगे या अपन जनरली यहाँ पर लिख सकते हैं ऑक्सीडेशन। तो ऑक्सीडेशन करेंगे तो क्या बनेगा, एसिड एल्डिहाइड बनेगा। दो कार्बन है, एसिड बोला, CHO को एल्डिहाइड बोला। इसी तरीके से यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, एल्कोहल का यहाँ पर फिर से फर्दर करेंगे ऑक्सीडेशन तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, और करेंगे तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, एसिड बन जाएगा। एल्कोहल है, एल्डिहाइड बनेगा, फिर उसके बाद क्या बनेगा, एकदम लास्ट तक अपन जाते हैं तो वहां पर एसिड बन जाएगा। तो उतने ही कार्बन का यहाँ पर एसिड मिलेगा। सी डबल ओ एच को क्या बोलते हैं, एसिड। इसका जो एक फंक्शनल ग्रुप होता है उसको अपन एसिड बोलेंगे। ऐसे ही क्या होगा बेटा, यहाँ पर देखो सोडियम से जो एल्कोहल है सोडियम से रिएक्ट करेगा तो क्या बनाएगा, है ना, ये वाला C H three C H two O N A, sodium ethoxide यहां पर बनाएगा।
है ना, प्लस एच टू यहाँ से रिलीज हो जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट अपन देख रहे हैं, देखो यहाँ पर एस्ट्रिफिकेशन, एस्ट्रिफिकेशन इंपोर्टेंट रिएक्शन है, ये अपन को ध्यान रखना है। तो देखो यहाँ पर क्या होगा, C H three C H two O H. देखो एक बार एक्सप्लेन करना चाहूंगा आप लोगों को, C H three C H two O H है प्लस में, तो देखो बेटा इसका नाम क्या होगा, एथिल अल्कोहल, इसका नाम होगा एथिल अल्कोहल, और अपन बोलते हैं इसको एसिटिक एसिड। तो देखो एसिटिक एसिड होगा तो एक जगह से यहां से क्या निकलेगा, एच निकलेगा, और एक से क्या निकलेगा, ओ एच निकलेगा। तो इस तरीके से यहां से ये निकलेगा ये वाला। तो देखो यहां पर जो फॉर्म होगा क्या बनेगा, देखो सी एच थ्री है ना, ये, तो एक मिनट रुकिएगा। देखो यहाँ पर इस तरीके से, तो देखो एक, एक साइड से तो एच निकल गया, एक साइड से ओ एच निकल गया, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, इस तरीके से कंपाउंड फॉर्म होगा C H three C double O, और यहाँ पर क्या हो जाएगा C H two, C H two और क्या हो जाएगा बेटा, ये देखो ये वाला, ये वाला कौन सा वाला है बेटा, ये वाला, मतलब उल्टा होके इससे जुड़ जाएगा, है ना। तो अपन यहाँ पर इस वाला, इस यहाँ पर जो ग्रुप होगा ये वाला, ये वाला जो ग्रुप होता है ये वाला, तो ये बोलता है एस्टर। तो इसको अपन बोलते हैं बेटा, इस वाली प्रोसेस को अपन क्या बोलते हैं, एस्ट्रिफिकेशन। यहाँ पर ये वाली जो प्रोसेस होती है, ये वाली रिएक्शन है, अपन देखेंगे ये वाली, तो यहाँ पर क्या होगा, एस्ट्रिफिकेशन हो रहा है, वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से रिमूव हो रहा है, ये अपन को ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट अपन देख रहे हैं एक्टिव मेटल की प्रेजेंस में होगा, तो अभी अपन ने देखा था एक्टिव मेटल की प्रेजेंस में यहाँ से, यहाँ से क्या हो गया, रिमूव हो गया, और यहाँ पर क्या जुड़ गया, Na। बेस के साथ अगर रिएक्ट करेगा तो बेस के साथ भी एच टू ओ यहाँ से रिलीज, अ, मतलब निकल जाएगा, और अपन बोलेंगे यहाँ पर क्या अटैच हो जाएगा, यहाँ पर, यहाँ पर Na अटैच हो जाएगा। ऐसे ही अपन बोलेंगे मेटल कार्बोनेट है तो अपन बोलेंगे ये है एसिटिक एसिड है, है ना, मेटल कार्बोनेट से रिएक्ट करेगा तो यहाँ पर क्या बनाएगा, C H three C double N A H two plus C O two यहाँ पर निकल जाएगा। तो इस तरीके से अपना ये जो चैप्टर है ये यहाँ पर 10th क्लास का कंप्लीट होता है, है ना। तो okay, thank you so much.